नमस्कार। 8 नवंबर को नोटबंदी का एक साल पूरा होने जा रहा है। इसमें कोई दो राय नहीं कि एक बड़ा ही बोल्ड मूव था, लेकिन demonetization की पूरी प्रक्रिया से हमने क्या हासिल किया है, काले धन पर कितना बड़ा प्रहार था, इसको जानने के लिए और समझने के लिए जमीनी हकीकत क्या है, इसको लेकर पिछला एक साल कैसा रहा, आगे क्या कुछ रह सकता है, इस पर हम एनालाइज करने के लिए देश के प्रमुख शहरों का रुख कर रहे हैं। आज हम मौजूद हैं Sanand में। इस पर बातचीत करने के लिए कई खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं जिनसे हम चर्चा करेंगे। आइए उनसे आपका परिचय कराते हैं। आज कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करने के लिए बीजेपी की तरफ से हमारे साथ रमेश सिंह वघेला हैं, साथ ही कांग्रेस का पक्ष रखेंगे पंकज सिंह वघेला। इंडस्ट्री जिसका सीधा असर हुआ उनके रोजमर्रा के कारोबार पर, उस पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ अखेराम पटेल साहब हैं जो कि इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ हैं शिरीष काशीकर जी, आपका भी शुक्रिया। 8 तारीख को सरकार कह रही है कि हम इसका जश्न मनाने वाले हैं। क्या पूरा प्लान है एग्जैक्टली? जश्न क्या अचीवमेंट हुई, क्या हमने हासिल किया है?
8 तारीख को जो भारतीय जनता पार्टी ने और नरेंद्र भाई ने जो नोटबंदी की, उसका आतंकियों के पास जो बहुत पहुंच चुके थे उसको रोकने के लिए ये काला धन आ गया है वापस, इसलिए आतंकियों के ऊपर रोक लग गई है, इसलिए काला धन रुक जाएगा और आतंकी जो हमला हो रहा था उससे कम हो गया है। और काला धन कहीं इंडस्ट्री लोगों के पास भी था, कहीं लोगों के पास भी था, वो काला धन भी कहीं फैक्ट्री वाला भी रुक गए हैं। और काला धन के लिए नरेंद्र भाई मोदी ने जो किया है वो देश के हित के लिए किया है। थोड़े दिन बहुत तकलीफ में हो गए सब लोग, लेकिन अब धीरे धीरे परिस्थिति काबू में आ गई है और इसलिए 8 तारीख को भारतीय जनता पार्टी और सरकार जश्न मनाने वाली है।
ये जश्न जो है इसमें एक ये भी वर्जन है कि जो काला धन था वो सफेद हो गया, वो एक तरीके से फॉर्मल चैनल में आ गया। आप इसको कैसा कहना चाहेंगे?
हाँ, काला धन था वो सब वाइट में तो हो गया है, जो जिसके पास था वो जमा करके वाइट ही कर दिया है, लेकिन जो था वो इसलिए था कि भाई वो आतंकियों के पास जा रहा था काला धन, उसके ऊपर रोक लगी, जिसके पास बहुत ही पैसा था और गरीब लोग के पास नहीं था, इसलिए उसकी असर है जो पैसे वालों के ऊपर ही पड़ी थी, इसलिए सब लोग एक ही लाइन में आ गए हैं।
जी, आप बता सकें इसको लेकर जो काले धन बनाने की बात हो रही है, इसको आप कैसे समझाना चाहेंगे? आप ये मानते हैं देश के अंदर एक बड़ा जो इकोनॉमी, हमारी अर्थव्यवस्था, उसके एक पैरेलल इकोनॉमी चलती रही है और काला धन देश में है, ये सभी को मालूम था, ये आप इससे सहमत हैं? काला धन एक बड़ा हिस्सा रहा है अर्थव्यवस्था की हमारी,
काला धन एक बड़ा हिस्सा है ही,
तो इसको लेकर जब इतने सालों से कांग्रेस की तरफ से क्या किया गया था?
पर ये जो सरकार जो बात कर रही है, पहली बात तो हमारे भाई ने ये बताई, सरकार जश्न मनाने जा रही है।
किसी भी चीज की, किसी भी कानून की सफलता तब होती है कि इसके सफलता का जश्न जनता को मनाना चाहिए और वो जश्न सरकार मनाती है। इसका मतलब है कि लोग इनसे संतुष्ट नहीं है। अगर आपने नोटबंदी की, लोगों ने उसे स्वीकार किया है, तो लोग इसका जश्न मनाना चाहिए, लोगों के आपके साथ रहना चाहिए कि हम आपके साथ हैं।
आप ओके, आप काला दिन क्यों मना रहे हैं?
काला दिन इसलिए कि एक ऐसी,
वो भी लोग बना सकते हैं
मैं ये बात कहना जा रहा हूं, काला दिन इसलिए कि आपने 24 घंटे का भी समय नहीं दिया, रात को 8 बजे में टीवी में आकर पूरे देश की 125 करोड़ जनता को तकलीफ में रख दिया है, मुश्किल खड़ी कर दी है और कल से नोट नहीं चलेगा। और इसके लिए 50 दिन का आपने समय की मांग की थी, लोगों ने 100 दिन दिए, लेकिन 100 दिन में भी देश की जो परिस्थिति थी उसके संभाल नहीं पा रही थी।
जी। ओके, हम आपके पास आते हैं जी, आपके पास जी।
इसके लिए।
नोटबंदी किया तब टाइम भी दिया था, जिसके पास था उसने वो पैसा जमा भी करा दिया है, इसलिए ऐसा नहीं।
हाँ,
और पब्लिक तो पब्लिक में ही जश्न मनाएंगे, वो भी बोलते हैं कि काला धन का वो हम ब्लैक डे मनाएंगे, तो वो भी पब्लिक के पास जाके ही मनाएंगे। इसलिए जश्न तो जश्न मनाएंगे तो पब्लिक के बीच में जाके ही मनाएंगे। पब्लिक तो इकट्ठा होगी होगी, अपने खुद होगी।
अच्छा पटेल साहब, आप बताइए इसको आप किस तरह से देखेंगे? कारोबार करने में खासकर जो छोटी इकाइयां थी, हमारे यहाँ पर ये देखा गया है कि सब इकोनॉमी ही कैश ड्रिवन रही है, कैश का एक बड़ा हिस्सा इकोनॉमी में रहता था, तो ऑपरेशंस में शुरू में ज़रूर दिक्कतें हुई, उसके बाद कैसे आप इसको देखेंगे और लार्जर जो गोल जिसके लिए लाया गया था, क्या हम उसमें सफल हुए, या इसकी सोच को और इसके फाइनल रिजल्ट को आप किस तरह से एनालाइज कर रहे हैं?
देखिए, एक नागरिक होने के नाते मैं कह सकता हूँ कि 100% ये सक्सेस है। 4-5 दिन हम लोगों को दिक्कत हुई थी क्योंकि वो नोट बदलने वाला सिस्टम चालू था, पैरेलल हर अकाउंट से हम पैसा उठा सकते थे, अपना बिजनेस ट्रांजैक्शन कर सकते थे, सारे चैनल बैंक में खुले थे, तो हम लोगों को ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। और 3-4 दिन के बाद जब वो टपका लगाने लगे यहाँ पर, तो उसके बाद भीड़ कम होती गई, क्योंकि जिनके पास वो कच्चा पैसा था वो भाड़े के आदमी भेज रहे थे, ऐसा हम लोगों को लगा, इसीलिए कोई तकलीफ नहीं हुई इससे।
जी।
और सबसे अच्छा ये लगा कि बचपन से हम बड़े हुए, भ्रष्टाचार, काला धन, सब यही सुनते थे, चाहे किसी भी पार्टी के हो। पहली बार है कि जो भी पैसा था वो बैंकों में आ गया। अब बहुतों को ये लग रहा है, जैसे अभी डिबेट में हमने सुना कि वो सब वाइट हो गया, वो पॉसिबल ही नहीं है। आपका अगर जो आपने बैंक में पैसा डाल दिया, अगर आप जस्टिफाई नहीं कर सकते तो वाइट मनी नहीं है, उस पर टैक्स आना ही आना है। सरकार को फायदा होगा ही होगा, सरकार को फायदा होगा तो हम जनता को भी फायदा होगा।
जी आपके पास भी हम आएंगे, आपसे सवाल करेंगे। श्री साहब, आप बता सकें, आपको लगता है ये जो मूव था ये बहुत ही बड़ा बोल्ड मूव था, मतलब इसका इम्पैक्ट और जो इसके आगे हम देख रहे हैं रिजल्ट चुनावों में भी, मतलब इसका असर सभी पर हुआ, इसको आप किस तरह से देखेंगे? जो इतना बड़ा कदम उठाया गया, जो एक बहुत बड़ा मतलब बोल्ड मूव रहा, अब एक साल जब पूरा होने जा रहा है, इसके किस तरह से हमने हासिल क्या किया है इसमें?
नहीं, आपकी बात सही है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा बोल्ड पॉलिटिकल डिसीजन भी था। आर्थिक दृष्टि से भी हम देखें तो हमें पता है कि हम सब दिनों तक लाइनों में खड़े रहे और छोटे से व्यापारी से लेकर बड़ा व्यापारी तक हर कोई जो है वो काफ़ी दिनों तक इन चीज़ों के साथ जूझता रहा। सरकार को भी हर दूसरे तीसरे दिन नए ऑर्डिनेंस लाने पड़े, नए नियम बनाने पड़े और चीज़ों को सरल करने में काफ़ी 2-2.5 महीने का समय चला गया।
जी
पर अगर हम इसके पॉलिटिकल एंगल को देखें तो यूपी इलेक्शन के एन पहले ये डिक्लेरेशन हुआ था, फिर भी हमने देखा कि नोटबंदी का असर जो है वो यूपी की स्थानीय राजनीति पर ज़्यादा नहीं हुआ और यूपी में बीजेपी आ गई।
बिल्कुल जी।
और उसके बाद भी जितने भी इलेक्शंस हुए हैं उसमें सभी में ऑलमोस्ट जो है बीजेपी ने कहीं ना कहीं अपनी जगह बना ली। जहां बीजेपी नहीं थी वहां पर भी उसने जगह बना ली और या तो वो सत्ता में आ गई।
क्या वो जनता के साथ कनेक्ट होने में सफल हो पाए? एक मैसेज गया कि हम black money पर, काले धन पर प्रहार कर रहे हैं,
एग्जैक्टली, उन्होंने जो बातें कहकर ये काम किया था, यानी जो नोटबंदी लाए थे कि भाई हम इसकी वजह से आतंकवाद जो है वो रुक जाएगा या फिर जो फेक नोट्स आते हैं वो बंद हो जाएंगे और जो सिस्टम में जो काला धन है वो चला जाएगा, इन सब चीज़ों को जनता ने उस वक्त मान लिया था। और आज भी जनता इस बात को एक हद तक मानती है, क्योंकि जब सरकार कह रही है कि जैसे अभी इन्होंने बताया कि पैसा बैंक में गया है तो वाइट नहीं हो गया है, अगर कल को सरकार के ध्यान में आ रहा है कि भाई ये पैसा आपका काला धन ही था तो उसके ऊपर आपको टैक्स भरना पड़ेगा।
पर आपको लगता है इसमें कुछ ऐसी भी बात हो रही है कि जो black money होल्डर्स थे उनके अगेंस्ट एक्शन भी हो गई, उससे मैसेज आए?
बिल्कुल। और इनफैक्ट इनिशियली जब ये चल रहा था तब कई सारे लोगों को नोटिस भी मिले थे, गुजरात में भी कई सारे लोगों को नोटिस मिले थे और उसकी वजह से एक ये वातावरण भी बना था कि भाई अगर हम ये करें, गलत काम करेंगे तो कल को हम या तो जेल में जाएंगे या हमें नोटिस मिल सकती है।
जी जी पंकज सिंह जी, आप फिर बताइए, फिर जो आप जिस तरह से आप बता रहे हैं कि इसका बड़ा नुकसान हुआ और ये सही नहीं था, तो जैसे यूपी चुनाव की बात की गई, उसके पहले नोटबंदी जिस तरह से हुई और अब जीएसटी हुआ, उसके बाद फिर यहाँ पर गुजरात के चुनाव है, इसको आप कैसे देखेंगे? आपका जो मैसेज जा रहा है उसमें आपको लगता है ठीक, आप ऑडियंस को ठीक मैसेज कन्वे कर पा रहे हैं, या आपकी जो सोच है इसको आप नब्स को पब्लिक की किस तरह से समझना चाहेंगे और बताना चाहेंगे?
हमारे भाई ने जो बात बताई कि हमारी उनके सामने ये नहीं लड़ाई थी कि आप नोटबंदी मत करो, पर जिस तरीके से की गई और कुछ किया गया, जैसे हमारे भाई ने बताया कि हर तीसरे दिन नया कानून लाना पड़ा, हर तीसरे दिन नया कानून बनाना पड़ा। फिर 7 दिन ये करेंगे, 1 महीने में करेंगे, 15 दिन में करेंगे, हर रोज करेंगे। इसी 100 दिनों में 12 बार उन्होंने कानून बदला। तो हमारी बात ये थी कि आपको पूरा समय लेके इसकी पूरी तैयारी करके फिर ये करना चाहिए था। पर जिस तरीके से किया, 67 लोग इसमें मारे गए, कम से कम इससे भी ज़्यादा है जिसको नहीं कहीं नोट किया गया हुआ है। ये सब आपने अगर किया कि हमने बोला कि वो बोल रहे कि हमने अच्छा किया, तो कोई भी अच्छा करो तो इसके में कम से कम नुकसान होना चाहिए। इसमें ये हुआ कि ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान हुआ। और ये बोल रहे हैं कि त्रासवाद पर कहाँ लगा है, आज 1 साल हो गया, कहाँ पे त्रासवाद रुका हुआ है? काला धन की जो बात कर रहे थे, black money की जो बात चल रही थी, ऐसे बोल रहे कि कई लोगों पे नोटिस निकाली गई है। तो सरकार को, देश की जनता को बताना चाहिए कि इतने लोगों ने गलत धन जमा किया था, इतने लोगों पे हमने नोटिस दी है, उनको हम जेल में डालेंगे और वो लोग कौन है।
राइट
ऐसी बात नहीं कर रहे हैं, ऐसी बात कर रहे हैं।
जी, आप ये बता सकें, इसका एक ये भी था कि हमारे यहाँ पर अर्थव्यवस्था में जो कैश है उसको कम किया जाए, लेस कैश हो। अब फिर से हम देख रहे हैं कैश का चलन अब बढ़ रहा है, जो लोग करते हैं अपने रोजमर्रा के ऑपरेशंस में, उसमें आपने देखा शुरू में इम्पैक्ट काफ़ी हुआ था। लोग उस समय दूसरे माध्यमों से जिस तरह से डिजिटल ट्रांजैक्शंस का सहारा ले रहे थे, उसको समझने में दिक्कतें हुई, लेकिन लोगों ने उसका पेशेंटली समर्थन भी किया। लेकिन अब फिर से आपको लगता है कैश का जो चलन है वो बढ़ रहा है, इसको आप कैसे देखेंगे?
जी हाँ, जो थोड़ा दिन तकलीफ हुई थी सबको, लेकिन धीरे धीरे वो परिस्थिति में काबू में आ गई है। अभी कोई दिक्कत भी नहीं है। और वो नोटबंदी की असर, नोटबंदी के बाद महाराष्ट्र में भी अभी इलेक्शन गए, वहाँ भी बहुत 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 बहुमती से बीजेपी ने वहाँ इलेक्शन जीता है, इसलिए पब्लिक भी खुश है उसमें।
जी, Sanand के लोग हैं और यहाँ पे कारोबारी भी आए हैं, उनसे हम बातचीत करते हैं और समझते हैं उनका क्या कहना है और क्या नजरिया है। पहले हम आपके पास आते हैं, ये यहाँ स्थानीय पत्रकार भी हैं। आप बताइए आपका क्या अनुभव रहा, आपको क्या फीडबैक मिला?
अनुभव में तो ये रहा है सब, ये नोटबंदी की ये सरकार बात करी, नोटबंदी में बहुत से लोग परेशान थे और है अभी भी।
ये छोटे छोटे कारोबारी जो रहे,
हाँ, छोटे छोटे व्यापारी वर्ग है, आप उनको जाके पूछिए कि क्या हालत है आपकी। नोटबंदी और जीएसटी उसके कारण कई लोगों का कारोबार बंद हो गया है, कई धंधे बंद हो गए।
क्या ऐसा भी हुआ कि लोगों की नौकरियां भी गई?
हाँ, ऐसा भी हुआ है, कई इंडस्ट्रीज छोटी छोटी कस्बे में छोटे कारोबार थे वो बंद हो गए।
पर क्या जो मंशा थी, जिस सोच के लिए लाए कि सिस्टम क्लीन होगा, वो सोच ठीक थी?
नहीं, वो उनके तरीके से ठीक थी जो मन है।
फिर कहां कमी रह गई, कमी कहां रह गई?
कमी इन लोगों को ऐसा है, मनमोहन सिंह ने पहले सोचा था कि ये बंद करे, लेकिन ये सरकार ने भी बंद नहीं की थी। नोटबंदी लोगों के लिए बुरा दिन था और छोटे लोगों को ये बहुत परेशानी में रखा था।
जी, एक आखिरी प्रश्न आप बताइए, जैसे बात हो रही थी जो काला धन जिनके पास था उनके अगेंस्ट एक्शन होना चाहिए था, कुछ ऐसे नाम सामने आए, क्या हुआ उसका, आखिर निकला क्या?
कुछ नहीं हुआ। ये सूरत में कहीं भजिए वाले के पास से करोड़ों रुपए मिले थे, अहमदाबाद में कोई महेश शाह था, उसके 3 दिन हुआ हुआ ही, चौथे दिन ये चैप्टर ही बंद हो गया।
ओके जी, आपके पास हम आते हैं, आप बता सकें आप इसको किस नज़रिए से देख रहे हैं जहां तक नोटबंदी की बात है?
इसका क्या हुआ, इनका किसी के पास जवाब नहीं।
नोटबंदी के बाद हजारों लोगों ने बैंक के सामने लाइन किया, नहीं कुछ धंधा बिजनेस कर पाए, न घर के रहे, न काम पे जा सकते थे। किसानों को अपना माल बेचने के लिए बाजार में जब जाते थे तो उसको पैसा नहीं मिल रहा था, और सब्जी लेने के लिए भी जाए तो जूनी नोट लेते नहीं थे, बैंक में जाओ तो वो नई नोट दे नहीं रहे थे क्योंकि उनके पास कैश नहीं थी।
ये शुरुआती दिनों की दिक्कतें थी, लेकिन उसके बाद अब जब आप देखते हैं तो अब तो चीज़ें स्मूथ हो गई हैं।
4 महीने तक वो दिक्कत थी। आज भी छोटी नोट जितनी चाहिए उतनी नहीं मिल रही है। 2000 की नोट ज़्यादा मिल रही है और 500 की, 100 की, 200 की नोट ज़्यादा उस समय जो नई 500 की निकाली वो नहीं मिल रही थी। तो एक खेडूत अपने खेत में 4 मजदूर को ले जाएगा और 2000 की नोट देगा तो वो मजदूर अपने सब बिक्री कैसे करेगा?
जी ओके, कैश को कम करने में नुकसान क्या हुआ है?
कैश को कम करने में तो हर तरीके नुकसान ही नुकसान है, क्योंकि जो आज एक गांव में आदमी जो राशन लाने जाता है उसके पास भी मतलब पूरा पैसा नहीं था, तो वो बैंक नहीं है गांव में, तो वो जाएगा कहाँ?
जी जी, आप बताइए, आप क्या करते हैं?
मैं लाइब्रेरियन की जॉब करता हूँ।
नोटबंदी सही था या नहीं?
सरकार का गलत कदम था।
क्यों गलत था?
इकोनॉमी बिल्कुल डाउन हो चुकी है। अर्थ
इकोनॉमी अब कह रहे हैं हो चुकी है, हुई, लेकिन अब बॉटम आउट हो गया, सुधरेगी।
सुधरने के लिए कुछ वक्त चाहिए, कम से कम 5 से 10 साल निकल जाएंगे, क्योंकि हमारा जीडीपी 3% कम हो चुका है। रही बात कही थी आतंकवादी की, जिस दिन नोटबंदी हुई उसके तीसरे ही दिन एक आतंकवादी ग्रुप को मुठभेड़ में मारा गया, उनके पास से नई 2000 की नोटें निकली थी।
शुक्रिया आपके व्यूज के लिए। जी, कुछ कहना चाहते हैं आप? जी आप बताइए।
नई नोटबंदी में गैप ज़्यादा था, 500 और 2000 की नोट में गैप ज़्यादा था, इसीलिए बहुत तकलीफ हुआ है। और जब नोटबंदी हुआ तब हमारा धान का सीजन आया, धान का सीजन आया तो पैसा लेने के लिए फार्मर ने 5-5 10-10 रुपया 20 किलो कम माल बेच दिया, तो बहुत नुकसान फार्मर को हुआ है।
सही है, सही से इसको मतलब इम्प्लीमेंट नहीं किया गया, लागू नहीं किया गया।
नहीं किया सही से इम्प्लीमेंट नहीं
और जहां तक इसकी मंशा की बात है, जिस सोच के लिए लाया गया था, क्या वो सही थी? उस सोच, इसको फैसले को नहीं लेना चाहिए था।
नहीं, सही नहीं थी, नहीं लेना चाहिए, कुछ प्रॉब्लम नहीं था पुराने नोटों से, ये बंद नहीं किया जा सकती थी।
ओके, आप कुछ कहना चाहते हैं? जी बताइए। आपका नाम, क्या करते हैं आप?
बलदेव सिंह वाघेला, मैं बिजनेसमैन हूँ।
ओके, तो आपको काफ़ी परेशानी हुई शुरुआती दिनों में?
सर जी, उस दिन मैं सिक्किम में था, दिवाली के लिए घूमने के लिए गया था। हम दार्जिलिंग में रुके थे। दार्जिलिंग में 8:30 बजे टीवी में ऐसे उन्होंने बोला कि आज से अभी से 500 हज़ार का नोट बंद। हमारे जो अरे सर रिएक्शन पहला ये था, हमारे साथ आने वाले मेहसाने के पटेल थे और कुछ अहमदाबाद के थे, वो सब निकल गए सुबह सुबह बाजार में खरीद करने के लिए कि पैसा निकल जाए अपना, हज़ार को लेने वाला नहीं था।
तो आपको क्या उस समय क्या पहला रिएक्शन क्या था, क्या हुआ?
हमने 2 दिन भूखे रहे हम, हमारे पास हमारे पैसा था, कोई हमको खाने के देने वाला नहीं था। हमारे इतनी परेशानी थी। उनको बंद किया, जो किया उनकी इच्छा, लेकिन जो करने का तरीका था सोचना चाहिए। दिवाली के दिन पूरा गुजरात में से 30% बाहर रहते हैं।
अगर पहले बता दिया जाता कि इस तरह से किया जा रहा है तो सब उसके उस तरह से एडजस्टमेंट कर लेते।
इतना भी सिस्टम ज़्यादा है, अलग अलग जैसे भी कर सकते थे। ये मेरे भाई साहब के लड़के की शादी थी, इनके पास पैसा था, फिर भी उन्हें खरीदने क्या करते वो
क्या ये देश हित में कदम उठाया गया या नहीं?
नहीं, वो अपनी प्रसिद्धि के लिए।
ओके, आपका नजरिया, आपके घर में शादी थी, क्या हुआ?
शादी थी मेरे लड़की की, मेरे को बहुत परेशान हुआ, कुछ मिलता ही नहीं था। पैसा लेके जाओ तो पुरानी नोट तो चलती नहीं है, नई नोट लाओ।
ओके, हम आपके पास लौटते हैं। अब जो हमारे खास मेहमान हैं उनका रुख करते हैं। आप बताइए, आपने सुना सभी के नजरिया जो निकल कर आ रहा है, इसको आप कैसे अब एनालाइज करेंगे? मतलब लार्जर इंटरेस्ट सोच, क्या हमने एक साल में किस तरह से अब इसको देखना चाहिए फिर?
हाँ, इनिशियली ये बात सही है कि सभी को काफ़ी समस्याएं आई थी और काफ़ी लंबे अंतराल तक जो लोग हैं, सभी आम आदमी जो है पूरा वो बैंकों में लाइन में खड़ा रहा था, ये बात बिल्कुल सही है।
जी
और छोटे छोटे व्यापारी हैं, उनको भी, व्यापारी बिजनेसमैन हैं जो रोज़ का कमा के खाते हैं, उनको भी काफ़ी तकलीफें हुई, ये बात सही है।
जी
पर उस चीज़ को रेगुलराइज होने में थोड़ा वक्त लगा। 2-3 महीने के बाद जो है सिचुएशन जो है काफ़ी नॉर्मल हुई। और अगर आज गुजरात की बात करें हम, तो गुजरात में आज कहीं ऐसी कोई स्थिति नहीं है कि नोटबंदी की वजह से लोगों को कहीं अब पैसा ना मिल रहा हो या ATMs में लाइनें लगी हो, वो सिचुएशन आज नहीं है।
जी बिल्कुल जी जी।
ये तो वे भी स्वीकार करना पड़ेगा।
आप बता सके हमें इंडस्ट्री की तरफ से, ये अब जो बात हो रही थी कैश की जगह कि हम डिजिटल जो है उसको हम बढ़ावा देंगे, क्या उसको बढ़ावा देने के लिए और प्रोत्साहन देने की भी ज़रूरत है ताकि लोग उस तरफ आएँ, कुछ इंसेंटिव्स हों ताकि उस तरफ आने के लिए बढ़ें, क्योंकि फिर से कैश चलन में आ रहा है।
नहीं, मैंने एक लेख पढ़ा था कि नोटबंदी के पहले 28 से 29% कैश थी सिस्टम में, कैश चलता था। आज के दिन में वो 16% आ गया है। तो अभी जो भी सरकार है जिसने ये फैसला लिया, उससे मुझको तो पूरा संतोष है।
अब आपने सुना, ये आप कैसे इसको फिर देखना चाहिए?
हम जो बात कर, हाँ फ्रैंकली बोल रहे हैं, जो हमारे भाई साहब जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, पहले ही मेरे भाई ने जो बताया कि बड़े लोगों को कोई तकलीफ नहीं थी और जनता ही मानती है कि ये सरकार बड़े लोगों की है, तो इंडस्ट्रियलिस्ट को कोई तकलीफ पड़ने का कोई सवाल ही नहीं है।
इसमें पॉलिटिक्स नहीं, आप फ्रैंकली वैसे बताइए जी।
तो हम और आपने बोला कि सरकार ये कह रही थी कि सब पैसे आ जाएंगे, छोटे लोग हैं, छोटे व्यापारी है, उनकी नोट अच्छी तरह से हो जाएगी तो उन लोगों को हम ऋण देंगे। तो मैं पूछना चाहता हूँ, एक साल में कितने छोटे व्यापारियों की नोट आपने देखी और कितने लोगों को आपने लोन दिया है?
वो कहते हैं कि हमने मुद्रा योजना के तहत दिया।
बातों में होता, आप जो बोल रहे हैं बातें करनी होती है। मैं आपको ऐसा बोलूँ, आप आओ मेरे घर, रसगुल्ले खिलाऊंगा, ये खिलाऊंगा, ये खिलाऊंगा, और आप तब कुछ न हो। बातें बहुत की थी, पर इसका इम्प्लीमेंट क्या हुआ? लोगों को फायदा किया हुआ ना, आतंकवाद बंद हुआ ना, काले धन बंद हुआ, कुछ नहीं हुआ।
आप बताइए, वो कोई तो ऐसे कह रहा था अपनी प्रसिद्धि के लिए उन्होंने किया, आप कैसे मतलब देखेंगे?
वो नोटबंदी जब हुई तो थोड़े दिन तकलीफ भी पब्लिक को बहुत हुई थी, लेकिन ये छोटे लोग बड़े लोग की बात नहीं है, ये सबके लिए है। छोटी छोटी जो कंपनियां थी उसके लिए भी है, क्योंकि सबको टैक्स भी नहीं भरने का था। नोटबंदी, जीएसटी जो भी वो कानून लाए, थोड़ा नया कानून लाते हैं तो सबको तकलीफ पड़ती है, लेकिन वो धीरे धीरे काबू में आ जाते हैं। अभी तो परिस्थिति बहुत अच्छी है, कोई ऐसी तकलीफ भी नहीं है।
जी, ये क्योंकि सीधा इसका इम्पैक्ट लोगों पर हुआ है, तो आइए उनके कुछ और विचार सुनते हैं, क्या कहना है उनका।
ये demonetization के बाद जो ये हुआ है वो थोड़े दिन दिक्कत ज़रूर हुई थी बैंकों में, मगर परसों ही एक न्यूज़पेपर में प्रसिद्ध हुआ लेख, पूरे India में 0.16% एटीएम बंद हो चुके हैं, क्योंकि वो digital india का असर है। और मैं उस नेता जो बोल रहे हैं काले धन कहाँ गया कहाँ गया, वो समय देना था बदलने के लिए, उसको मैं पूछना चाहता हूँ कि पिछली सरकार में जो 2,10,000 कंपनी थी जिसको इस सरकार ने सील की है, वो क्या उसको समय देने के लिए आप बोल रहे थे कि उसको ब्लैक का वाइट करने के लिए?
जी आप बताइए, आपका क्या कहना है जिस तरह से ये कह रहे हैं, जो कंपनीज का भी जिक्र कर रहे हैं, और क्या समय कैसे दिया जा सकता है, इसको तो सीक्रेसी रखनी पड़ेगी।
पर ये तो इसके बाद की गई हुई है, ये पहले नहीं सील की गई हुई।
जी, ये शेल कंपनीज का मेंशन कर रहे हैं जी,
नोटबंदी के 6 महीने के बाद ये कंपनियां सील की गई हुई है और ऑलरेडी पहले इसमें ट्रांजैक्शन हो चुका है। उन्होंने जो लेख पढ़ा है इसमें पूरा लिखा हुआ है और ऐसी कंपनियों को निकाल, इसमें जो उनको करना था वो ट्रांजैक्शन पूरा कर दिया गया हुआ है, पर इसलिए उनको सील किया गया कि इसमें इसके सिवा और कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुआ था।
राइट जी। अब समय बिल्कुल खत्म हो रहा है, चलते चलते आप सबने अपने विचार रखे, धन्यवाद। एक फाइनल कमेंट ले लेते हैं। सबको फ्रीडम है, अपनी आज़ादी है अपनी बात रखने की, आप सबने खुलकर रखी, धन्यवाद। आपका लास्ट वर्ड चलते चलते क्या कहना चाहेंगे, आपका क्या संदेश है 8 तारीख को लेकर और वैसे भी?
बस 8 तारीख को भारतीय जनता पार्टी जश्न मनाएंगी नोटबंदी के लिए और भव्य विजय भी होगा 9 और 10 14 तारीख को गुजरात में।
विजय की बात है, वो बात ऐसी करते हैं। हम ये कहना चाहते हैं, काला दिन जश्न दोनों को एक साइड में रख के हमने नोटबंदी जिस बात के लिए किया था, जिस बात को लोगों के सामने रख के किया था, क्या वो सही हुआ कि नहीं, हमें यही कहना चाहिए। जश्न की बात, काले दिन की बात की जगह आपने जो बोला था कि आतंकवाद बंद हो जाएगा, काला धन नहीं रहेगा और लोगों को दिक्कत नहीं होगी, रोजगार मिलेगा, इंडस्ट्री बढ़ेगी, जीडीपी बढ़ेगा, लोग खुश होंगे, इन पांचों में से ना एक भी बात पे कुछ हुआ है और ऐसी बात जश्न की चल रही है।
जी, आप बता सकें कारोबार में जिस तरह से कुछ कहा, कुछ धीमापन आया, कुछ जगह नौकरियों पर इम्पैक्ट हुआ, कुछ इस तरह का भी ये कह रहे हैं, लेकिन आपने जिस तरह से welcome किया, अब आप बड़ी पिक्चर दिखा सकें चलते चलते।
देखिए, राजनीतिक पार्टियां फेवर कर सकती हैं, अपोज कर सकती हैं, उनका मामला है, लेकिन अगर कुछ अभ्यास के साथ अगर हम लोग बोलें तो ज़्यादा अच्छा होगा। आतंकवाद पहले भी था, आज भी है, लेकिन बहुत कम है, बहुत कम है। आप नक्सलवाद का अगर देखिए, मैं एक नागरिक के हिसाब से बोल रहा हूँ, बहुत कमी आई है, बहुत कमी आई है। मैं झारखंड में पढ़ा लिखा हूँ और नक्सल को बिल्कुल नज़दीक से देखा है मैंने, बिल्कुल नज़दीक से, और बहुत फर्क आया उसमें, बहुत फर्क आया, बहुत फर्क आया।
जी जी, राइट
और व्यापार धंधे में कहीं फर्क नहीं आया। वो आप दूसरा पॉइंट जो लाएंगे उस पर मैं उस पर बात करूंगा। बाकी ये नोटबंदी से देश को फ़ायदा ही फ़ायदा है, हम जैसे आदमियों को फ़ायदा ही फ़ायदा।
राइट, ओके
नोटबंदी जो सरकार ने पिछले साल की थी उसकी वजह से और जो वादा किया गया था कि काला धन जो है वापस आएगा, उसमें कुछ हद तक सरकार को कहीं ना कहीं सफलता मिली, पर अभी बहुत सारी चीज़ें होना बाकी है। और जो सबसे बड़ा मुद्दा उस वक्त था कैशलेस का, अगर जितनी ज़्यादा इकोनॉमी हम कैशलेस की ओर ले जाते हैं, मुझे लगता है कि उसकी वजह से हमारी इकोनॉमी और स्वच्छ होगी।
जी, इसमें और थोड़ा इंसेंटिवाइज करना चाहिए डिजिटल।
और इंसेंटिवाइज करना चाहिए और लोगों को, क्योंकि अब सबके पास मोबाइल है और सब पूरी टेक्नोलॉजी हमारे पास हाथ पर उपलब्ध है, तो हर कोई इसका इस्तेमाल कर सकता है।
जी
तो जितना फ्रेंडली हो, जैसे भीम ऐप लॉन्च किया था सरकार ने, तो इस प्रकार की कुछ और व्यवस्थाएं की जाए टेक्नोलॉजी बेस्ड और ज़्यादा इंसेंटिवाइज किया जाए तो फॉर्मल इकोनॉमी जो है वो ज़्यादा क्लीन हो जाएगी।
जी, आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद अपने विचार शेयर करने के लिए, शुक्रिया। और आप सबका भी धन्यवाद अपने विचार खुलकर हमारे साथ शेयर करने के लिए, धन्यवाद। तो ये थी नोटबंदी पर हमारी खास पेशकश Sanand से। हम और प्रमुख शहरों का भी रुख करेंगे, वहां के भी व्यूज, वहां की जमीनी हकीकत आपके समक्ष रखेंगे। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।